हेलो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको फिर से एक और नए डिजाइन की लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बताएँगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो कलर ले लिए हैं ये अपने। ये देखिए इस तरह से आप अपनी पसंद का कोई भी इसमें कलर ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने टेन नंबर सिलाई ली हुई है। सिलाइयों से आपको ये बहुत ही प्यारी सी और बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनाना बताएँगे, जो बनाने में बिल्कुल ईजी है। जो हम ड्रेस आपको बताने जा रहे हैं वो तीन से चार नंबर लड्डू गोपाल जी को आराम से आ जाएगी। तो चलिए हमने बहुत ही ये सॉफ्ट वाली ऊल ली है। ये देखिए, ये तीन प्लाई वाली है और ये सिंगल धागे वाली ऊल है। तो ये बहुत ही सॉफ्ट है, ये देखिए। तो इसी से मैं आपको बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बनाना बताऊँगी, जो बनाने में बिल्कुल ईजी है, जिसे आप झटपट बना सकते हैं। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएँ ये हमारी गोपाल जी की ड्रेस आपको कैसी लगी। तो चलिए तीन से चार नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे फंदे डालूँगी वाइट से। तो ये हम वाइट से फंदे बीस फंदे यहाँ पे ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से। सबसे पहले हम इसका घेरा बता रहे हैं आपको। तो यहाँ पे मैं घेरे के लिए बीस फंदे ले लेती हूँ इस तरह से। ये देखिए बिल्कुल इजी है फंदा डालना भी। तो चलिए हम बीस फंदे डालते हैं इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बीस फंदे ले लिए हैं इस तरह से। अब ये देखिए बीस फंदे डाल के हम पहली सिलाई को इस तरह से बनाएँगे। ये देखिए बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको ये ड्रेस बता रही हूँ, जो बनाने में बिल्कुल इजी है। ये देखिए यहाँ पे ये देखिए हम बीस फंदे डाल के इस तरह से इसको बनाएँगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे बीस फंदे डाले हैं और लास्ट के ये दो फंदे मैंने बगैर बुने छोड़ दिए हैं। ये देखिए यहीं से मैं अपना इसमें ये देखिए इस तरह से दूसरा कलर लगा देंगे।
दो फंदे मैंने वाइट के छोड़ दिए हैं और यहाँ से मैंने अपना दूसरा कलर लगा लिया है। ये देखिए, इस तरह से दोनों साइड से हमने आगे चल के हमने फिर से दो वाइट के फंदे छोड़ देने हैं। और देखिए, इस धागे को मैं साथ साथ लगा लेती हूँ ताकि यहाँ पे कोई फिनिशिंग के साथ आ चुके। ये देखिए, इस साइड मैंने दो फंदे छोड़े हुए हैं वाइट के और इस साइड भी मैं दो फंदे वाइट के छोड़ देती हूँ। ये देखिए तो यहाँ पे भी दो फंदे छोड़ दिए हैं, दोनों साइड हमने वाइट के दो दो फंदे छोड़ दिए हैं और यहीं से हम टर्न करेंगे। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे हम दोनों साइड से दो दो फंदे इसमें ये देखिए छोड़ते हुए जाएँगे और हमने बीच तक आना है। बहुत ही प्यारी सी, बहुत ही सुंदर सी आपको ये ड्रेस बता रहे हैं, बनने के बाद काफ़ी सुंदर लगेगी। तो ये हम इसमें पत्तियाँ बना रहे हैं छोटी छोटी। अब ये देखिए यहाँ पे हम लास्ट के ये ग्रे काई कलर से भी दो फंदे छोड़ देते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये दो फंदे मैंने छोड़ दिए और यहीं से टर्न करेंगे और हमने दूसरी साइड भी इसी तरह से दो दो फंदे दोनों साइड से छोड़ते हुए जाना है। तो इस साइड भी हम दो दो फंदे छोड़ देंगे। हर बार हम दोनों साइड से, ये देखिए मैंने यहाँ पे भी सॉरी दो फंदे छोड़ दिए, यहीं से हम टर्न करेंगे। अब इसी तरह से हम दो दो फंदे छोड़ते हुए बीच तक हम आ जाएँगे। यहाँ पे दोनों साइड से फंदे छोड़ते हुए बीच तक आएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम दोनों साइड से फंदे छोड़ रहे हैं इस तरह से। ये देखिए, दो चार छः, छः फंदे हम छोड़ चुके हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इस साइड भी छः फंदे छोड़ दिए हैं, यानी कि वाइट को लगा के आठ फंदे छोड़ दिए हैं। ये देखिए दो चार छः आठ, इस साइड भी दो चार छः आठ, इस तरह से।
अब यहाँ पे दसवां फंदा छोड़ दिए हैं और हम ये देखिए, अब हम दोनों साइड से दो दो फंदे हम छोड़ लिए हैं इस तरह से। ये देखिए, अब जिस तरह से हम छोड़े हैं, ये देखिए दो फंदों को हम बना लेते हैं यहाँ पे इस तरह से। ये देखिए दो फंदे मैंने बना लिए हैं। ये एक साइड हमारे आठ फंदे हैं और एक साइड दस फंदे हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जिस तरह से हमने फंदे छोड़े हैं उसी तरह से ये देखिए हम दो दो फंदे लेते हुए जाएंगे। ये देखिए जिस तरह से मैंने छोड़े हैं उसी तरह से हम बनाएंगे दो दो फंदे। ये देखिए बहुत ही इजी तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से आपको ड्रेस बता रहे हैं ये। ये देखिए बनने के बाद काफ़ी सुंदर लगेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करें, SHARE करें और COMMENT करके भी ज़रूर बताएं ये हमारी प्यारी सी ड्रेस आपको कैसी लगी। तो देखिए जहाँ पे भी आपको लगता है हमें यहाँ पे ज़्यादा गैप दिख रहा है तो गैप के लिए आप फंदा इस तरह से उठा लें। ये देखिए, और दूसरे फंदे के साथ उसको बना लें। गैप के लिए आप इस तरह से आप फंदा उठा लें और दूसरे फंदे के साथ बना लें उसको। अब जिस तरह से फंदे हमने छोड़े हैं उसी तरह हम बना रहे हैं उनको। छोड़ते हुए बीच तक आगे थे, अब दोनों साइड से उसी तरह से हम बना रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए यहीं से टर्न करेंगे, दो दो फंदे उसी तरह लेते हुए जा रहे हैं और वहीं से अपना टर्न कर रहे हैं। ये देखिए अब इस साइड से भी हम दो फंदे ले लेते हैं। ये देखिए लास्ट में भी दो फंदे बाकी हैं। तो बहुत ही इजी है, इस तरह की हम पत्तियां बनाएंगे। तो चलिए अभी कंप्लीट नहीं हुई है। अब ये देखिए यहाँ पे सभी फंदों को हम बना लिए हैं। ये देखिए यहाँ पे गैप दिख रहा है, गैप के लिए क्या करेंगे, फंदा उठाएंगे और ये दूसरे फंदे के साथ बनाएंगे। तो देखिए सभी फंदों को, वाइट के दो फंदे बचे हैं, सभी फंदों को बना लिया है और यहीं से टर्न करेंगे। अब ये देखिए इस साइड में भी दो फंदे बचे हैं, वो भी हम बना लेंगे।
ये देखिए, यहाँ पे इस तरह से तो बना लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, यहीं से अपना इसमें हम सभी फंदों को बना लिए हैं। अपना यहाँ पे अब वाइट कलर लगा देंगे। ये देखिए, उल्टी तरफ से मैंने वाइट को लगा दिया है। देखिए, हमने वाइट को लगा दिया है उल्टी तरफ से। अब यहाँ पे हम दोनों साइड से वाइट को भी बना लिए हैं इस तरह से। ये देखिए, अगर आप चाहते हैं क्रोशिया से बनाना तो आप क्रोशिया से भी इस तरह की पत्ती बना सकते हैं। हम ज़्यादा सिलाई यूज करते हैं तो जिन्हें सिलाइयों से आता है वो काफ़ी आसानी से इसको बना सकते हैं सिलाइयों से। तो देखिए, मैंने यहाँ पे वाइट की भी इस तरह से उल्टी तरफ से लगा के वाइट को एक सिलाई बना लिया है। तो और यहाँ पे ये देखिए, इस तरह से ये पत्ती हमारी बनके कंप्लीट है। ये देखिए, तो इस तरह से आप आसानी से बना सकते हैं, कोई दिक्कत हो नहीं होगी आपको। अब ये देखिए, मैंने वाइट से बना के यहाँ पे एक सिलाई कंप्लीट कर ली है। जो वाइट के फंदे छोड़े थे वो भी मैंने बना लिए हैं। ये देखिए, इस तरह से अभी थोड़ा सा झोल आ रहा है इसमें, बिल्कुल भी झोल नहीं रहेगा। अब ये देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक पत्ती हमारी बनके कंप्लीट है। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये देखिए अपने आठ फंदे हम यहाँ से बंद करेंगे। ये देखिए, एक और दो, तीन, चार, पाँच और ये छः और छः, सात और ये देखिए आठ। तो यहाँ पे मैंने आठ फंदे बंद कर दिए हैं इस तरह से, ये देखिए, और पत्ती हमारी बनके एकदम कंप्लीट है। आठ फंदे बंद करे हैं। अब जिस तरह से मैंने आठ फंदे बंद किए हैं उसी तरह से ये देखिए अंगूठे पे लपेटते हुए हम आठ फंदे बनाएंगे। यहाँ पे एक डालेंगे इस तरह से। ये देखिए उंगलियों में हमने धागे को पकड़ लिया है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। तो देखिए यहाँ पे आठ फंदे डाल लिए हैं। अब आठ फंदों को हम इस तरह से बुन लेंगे। जो हमने कम किए हैं वो हम आठ फंदे धीरे धीरे इस तरह से इनको बना लेंगे। आराम से हमने इन फंदों को बनाना है, थोड़ा सा इनमें कोई निकले नहीं फंदा इस तरह से। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए। अब यहीं से हम आठ फंदों को फिर दोबारा यहीं से टर्न कर लेंगे और आठ फंदों को हम फिर से बनाएंगे। ये देखिए आठ फंदों को मैं फिर से यहाँ पे बना लूँगी। ये देखिए नौवां फंदा मैंने ये ले लिया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। नौवां फंदा मैंने यहाँ से ये वाला बना लिया है। इसके बाद हम ये देखिए तो यहाँ पे इस तरह से ये पत्ती हमारी बनके कंप्लीट है। अब आठ फंदे मैंने यहाँ पे पत्ती से घटाए थे, आठ फंदे मैंने यहाँ से बढ़ा लिए हैं। अब उसके बाद हम दो फंदे अपने वाइट के छोड़ते हुए अब फिर से हम इस धागे को यहाँ पे कट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से मैंने कट कर लिया है धागे को। अब वापस मैं इसमें अपना यहाँ से फिर से शुरू कर दूंगी। ये दो फंदे वाइट के छोड़ दिए हैं। तो देखिए बिल्कुल इजी है, कोई दिक्कत होने वाली कोई दिक्कत नहीं होगी आपको इसे बनाने के लिए। तो लास्ट के फिर से हम वाइट के दो फंदे छोड़ेंगे। तो फिर से मैं लास्ट के भी वाइट के दो फंदे छोड़ूंगी और इसमें हम चार पत्तियां इसी तरह से बना के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए अब फिर से हमने दो दो फंदे अपना छोड़ लेने हैं इसी तरह से। ये देखिए दो दो फंदे फिर से छोड़ूंगी मैं उसी तरह से दूसरी पत्ती बनाने के लिए। फिर से हम आठ फंदे घटाएंगे, फिर से हम तीसरी पत्ती को इसी तरह से बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं चार पत्तियाँ इसी तरह से बना के कंप्लीट करूँगी। इसके आगे आपको यहाँ के सभी फंदों को बंद कर देंगे। तो चलिए मैं बना लेती हूँ इसको। ये देखिए दो फंदे छोड़ दिए हैं और यहीं से टर्न कर लेंगे। तो इसी तरह से मैं इसमें चार पत्तियां बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। इसके आगे आपको फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने चार पत्तियां बना ली हैं। यहाँ से मैंने शुरुआत की थी और यहाँ पे मैंने फिर वाइट से सभी फंदों को, बीस फंदों को सभी को मैंने बंद कर दिया है। यहाँ पे बीस फंदे मैंने उसी तरह से बंद कर दिए हैं। ये देखिए अब इसी तरह का मैं यहाँ पे दूसरा पार्ट भी अपना बना के कंप्लीट कर लूँगी।
तो चलिए मैं दूसरा पार्ट भी बना लेती हूँ और इसके आगे आपको फिर दिखा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दूसरा पार्ट भी अपना बना के कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए, दोनों पार्ट हमारे बन के कंप्लीट हैं। अब थोड़ा थोड़ा सा हम इनको यहाँ से यहाँ तक इस तरह से, ये देखिए, हल्का सा हम दोनों साइड सिलाई करेंगे इसमें। तो सबसे पहले हम चोली बना लेते हैं। ये देखिए, दोनों पार्ट बन के कंप्लीट है। तो सबसे पहले मैं चोली बना लेती हूँ, इसके आगे आपको फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, चोली बनाने के लिए यहाँ पे हम उसी तरह से फंदे डालेंगे। ये देखिए, और हमने चोली में बीस फंदे ही हम डालेंगे इसी तरह से। ये देखिए, तो चोली में भी मैं बीस फंदे डाल लेती हूँ इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बीस फंदे ले लिए हैं चोली में हमने, और ये देखिए मैंने फंदे इस कलर से डाले हैं और यहाँ पे हम अपना वाइट कलर लगाते हुए इस चोली को बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से फंदे मैंने इस कलर से डाले हैं और बनाना हमने इस वाइट कलर से है। ये देखिए, और साथ में ही हम इन धागों को भी इस तरह से लगा लेंगे। ये देखिए, तो चलिए यहाँ तक इस वाइट से बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे वाइट से बना लिया है इसको, और हम दोनों तरफ से हमने उल्टा ही इसको बनाना है। अगर आप चाहें तो सीधा भी, भी इसको बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम पहली सिलाई को बना रहे हैं। फंदे डाल के मैंने वाइट कलर लगा लिया है। अब उल्टी तरफ से हम फंदा इसमें घटाएंगे। तो दोनों साइड से उल्टा उल्टा हम इसको बनाएंगे। ये देखिए, तो हम बना लिए हैं। ये देखिए इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना ये दूसरा वाला धागा भी कट कर देते हैं। अब इससे हम, तो देखिए मैं यहाँ पे एक साइड से दो फंदे कम कर देती हूँ। ये देखिए इस तरह से, सॉरी एक फंदा कम कर देती हूँ और आगे के फंदे हम बना लेंगे। और दूसरी साइड से भी हमने एक फंदा कम कर देना है। तो दोनों साइड से हम चार चार फंदे कम करेंगे, यानी कि हमने आठ फंदे कम करने हैं। ये देखिए, ये देखिए, इस साइड से भी मैं एक फंदा कम कर देती हूँ। बना, कम फंदा जो हम करेंगे वो उल्टी साइड से ही हम करेंगे। अब सीधी सिलाई को हम इसी तरह से बनाएँगे। तो यहाँ पे एक साइड, एक फंदा इस साइड कम कर दिया है और एक फंदा इस साइड से, तो दो फंदे कम हो चुके हैं। तो बहुत ईजी है ये बनाना। अब ये देखिए फिर से उल्टी साइड में आऊँगी तो फिर से हमने उसी तरह से फंदा कम करना है। तो यहाँ पे हम इसी तरह से चार सिलाइयाँ बना लेते हैं और दोनों साइड से चार चार फंदे कम कर देते हैं। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ तक बनाते हुएंगे तो लास्ट के ये दो फंदे कम करेंगे तो बना लेते हैं इसको इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे चार सिलाइयाँ बना ली हैं और चार फंदे इधर कम किए हैं और चार फंदे इधर। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे अपना एक सिलाई बॉर्डर बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से उल्टा और एक सीधा। आप चाहें तो आप इसी तरह से उल्टी उल्टी सिलाइयाँ भी बना सकते हैं। और यहाँ पे हम एक सिलाई इस तरह से बना रहे हैं दोनों साइड से। ये देखिए, इसके बाद हम सभी फंदों को बंद करेंगे। चार सिलाइयाँ, ये पांचवी सिलाई पे हम अपना ये देखिए बॉर्डर बना रहे हैं। और इधर से भी हम उसी तरह से करेंगे। पीछे धागा किया, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। और इसके बाद हम सीधी तरफ से सभी फंदों को बंद कर देंगे। बहुत ही सिंपल सा डिजाइन है और बहुत ही इजी तरीके से ड्रेस को भी बना लेना है। ये देखिए, अब हम क्या करते हैं, सभी फंदों को यहाँ पे इस तरह से बंद कर लेते हैं। तो चलिए सब फंदे बंद करते हैं। बारह फंदे बचे थे हमारे पास, तो बारह फंदों को हम बंद कर लेते हैं। इसके बाद आपको फिर दिखाते हैं। आठ फंदे घटा दिए थे, बारह फंदे बचे थे, बारह फंदों को बंद कर रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सभी फंदों को बंद कर लिया है। इस तरह का ही हम दूसरा पार्ट भी बना के कंप्लीट करेंगे। जिस तरह से मैंने इसको बनाया है वो हमने ग्रीन से बनाना है, इस तरह से स्काई कलर से। तो चलिए मैं दूसरा पार्ट भी बना लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, दोनों पार्ट बन के कंप्लीट हैं। दोनों पार्टों को हमने बना लिया है। हल्का सा हम इस तरह से खींचेंगे और ये देखिए दोनों पार्ट इसी तरह से सेम इसको भी बना लिया है। और ये देखिए हम अच्छे से थोड़ा थोड़ा हम इसको इस तरह से रखते हुए हल्का सा यहाँ पे सिलाई कर लेंगे। तो कोई भी धागा लेके आप इस तरह से सिलाई कर लें। ये देखिए बिल्कुल इजी है। और इस तरफ से तो चलिए हम यहाँ तक इसको सिल लेते हैं। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसको सिल लिया है और यहाँ पे हमने नॉट भी लगा दिया है। धागे को हम कट करेंगे और दोबारा से दूसरी साइड हम इसको सिलाई करेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए यहाँ पे मैं दूसरी साइड भी उसी तरह से इसको हल्का हल्का सा यहाँ पे देखिए सिलाई कर लेती हूँ। जिस तरह से हमने इस साइड से सिल लिया था उसी तरह से ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, ये देखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड से हल्का सा सिल लिया है और यहाँ पे ये देखिए अच्छे से चोली बनके कंप्लीट है। और हमें जब भी पहनाना होगा, ये देखिए इस तरह से ऊपर से हम इसको डालेंगे। ये देखिए काफ़ी सुंदर बन गई है। अब क्या करते हैं हम, इसको हम एक साइड रखते हैं और हम हल्का सा अपना नीचे का इसको यहाँ पे उल्टी तरफ से ये देखिए दोनों पार्टों को अच्छे से रखते हुए हल्का हल्का यहाँ पे सिलाई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा सा इसको सिल लिया है, यहाँ से भी और यहाँ से भी, और बीच में मैंने खुला छोड़ा है। तो देखिए अब यहाँ पे हम अपना चोली को अटैच करेंगे इस तरह से। तो चोली को हमने जो सिलना है, हमने जो ये ड्रेस को पहनाना है, तो लड्डू गोपाल जी को हम ऊपर से पहनाएंगे। ये देखिए काफ़ी खुली है। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना बाजू को इस तरह से यहाँ पे टाँक लेंगे। पहले हम चोली को, ये देखिए ये बाजू हमने इस तरह से, ये देखिए दोनों बाजू को एक एक टेवा हमने मार लेना है और यहाँ पे हम उल्टी तरफ से इस तरह से इस चोली को यहाँ पे ये देखिए अंदर की तरफ लेते हुए इस तरह से सिलाई कर लेंगे। ये देखिए दोनों साइड से इसी तरह से हम इसको सिलेंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे। तो चलिए, तो देखिए यहाँ पे हम हल्का हल्का सा इसको इस तरह से सिल लेंगे। अगर आप पहले चोली को भी सिल सकते हैं दोनों साइड से, आप बाद में भी आप आपको अगर कोई दिक्कत लगती है तो आप बाद में भी आप घेरे की यहाँ पे ये सिलाई कर सकते हैं। सबसे पहले आप चोली को भी सिल सकते हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का दोनों साइड से इस तरह से टाँक लेंगे इसको। ये देखिए बिल्कुल इजी है इस तरह से। तो चलिए ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे सभी को सिल लिया है, अच्छे से टाँक लिया है। और ये देखिए हम सीधा कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से सिलाई हो चुकी है। और जब भी हम लड्डू गोपाल जी को पहनाएंगे तो हमने ये ऊपर से पहनाने के लिए ड्रेस को बनाया है। ये देखिए दोनों तरफ हमारा चारों तरफ बंद है। ये देखिए काफ़ी सुंदर लग रही है। और ऊपर से हम इस तरह से लड्डू गोपाल जी को पहना सकते हैं। अगर आप चोली को एक तरह की बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं इस तरह की। और यहाँ पे हम ये देखिए कुछ स्टोन वगैरह यहाँ पे हम अपना लगा लेंगे। ये देखिए काफ़ी सुंदर लग रही है, बनाने में बिल्कुल इजी है। ये देखिए काफ़ी सुंदर, बहुत ही इजी तरीके से इसको हमने बना लिया है। ये देखिए अब ये देखिए यहाँ पे हम तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी ड्रेस बनके कंप्लीट है। और पहनाने के बाद ये इस तरह से कुछ इस तरह से इसका लुक आ जाएगा। ये देखिए और यहाँ पे हम इस तरह के कुछ मो इस पे स्टोन वगैरह लगाएंगे इस ग्लूगन की मदद से। ये कोई छूटता नहीं है इससे लगाने के बाद। तो चलिए सबसे पहले हम स्टोन बाद में लगाएंगे। यहाँ पे हम कैप बना लेते हैं इसके साथ की। तो देखिए पहनने के बाद इस तरह से ये हमारी ड्रेस बन जाएगी। तो यहाँ पे हम सबसे पहले कैप बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने ये छः सिलाइयाँ इस तरह से ये पैंतीस फंदे मैंने डाले हुए हैं और छः सिलाइयाँ मैंने बना ली हैं। ये देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छठी सिलाई पे हमने सभी फंदों को बंद कर दिया है और पैंतीस फंदे मैंने इसमें कैप में डाले हुए हैं। तो ये पगड़ी हम बनाएंगे इसको। तो देखिए हमने किस तरह से इसको बनाना है। ये देखिए इस तरह से हमने रखना है। ये देखिए दोनों साइड से हम बराबर बराबर रखेंगे इसको और यहाँ पे हम इस तरह से सिलाई कर लेंगे। तो आप सीधी तरफ से भी सिलाई कर सकते हैं, उल्टी तरफ से भी इसकी सिलाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ये देखिए उल्टी तरफ से इसको सिलाई करेंगे। यहाँ पे ये देखिए इस तरह से।
दोनों साइड से इस तरह से रखते हुए सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे हम तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने टोपी को सिल लिया है। बिल्कुल इजी तरीके से मैंने इस तरह की टोपी अपने चैनल में डाली हुई है। ये देखिए काफ़ी सुंदर लग रही है। ये हमारी पगड़ी बहुत ही सुंदर से बनके कंप्लीट हो गई है ड्रेस के साथ की। इसमें मैंने 35 फंदे डाले हैं और छः सिलाइयों पे मैंने बंद कर दिया है। इस तरह से इसको बनाया है। और ये देखिए, और यहाँ पे ये देखिए मैंने कुछ स्टोन वगैरह अपनी ड्रेस में यहाँ पे लगा लिए हैं, ये छुटते नहीं हैं इस तरह से। ये देखिए, और ड्रेस भी काफ़ी सुंदर लग रही है। और ये देखिए इसके साथ की कैप भी हमारी बनके कंप्लीट है। तो ये देखिए पहनाने के बाद कुछ इस तरह का इसका लुक आ जाएगा ऊपर को इस तरह से, ये देखिए। और यहाँ पे हम कैप भी पहना सकते हैं। तो आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएं ये हमारी ड्रेस आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।